Welcome to shivkirpastudypoint and I am your Kripa ma'am. Dears, आज हम अपने नाइन्थ क्लास की इंग्लिश बुक मोमेंट्स का third chapter iswaran the storyteller की कुछ जो टफ wordsmeaning है उनको देखने वाले हैं। तो डियर्स, कॉपी पेन उठा लीजिए और नोट कर लीजिए जितने भी टफ wordsmeaning हैं इनको, ताकि लेसन की एक्सप्लेनेशन में या question answer लर्न करने में आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। देखते हैं पहला क्या वर्ड है। पहला वर्ड है मेक शिफ्ट। मेक शिफ्ट का मतलब होता है अस्थाई। दूसरा है क्वायरी। क्वायरी का मतलब होता है खान। अनेकडोट्स मीन्स होता है कहानियाँ या दंत कथाएं। इंग्रेडिएंट्स, इंग्रेडिएंट्स मीन्स अंश होता है। लैंडस्कोप, लैंडस्कोप मीन्स भूदृश्य, जो सुंदर सुंदर दृश्य होते हैं उनको बोलते हैं लैंडस्कोप। अगला है कंज्यूर अप। कंज्यूर अप का मतलब होता है कोई काम को जादुई तरीके से करना, किसी वस्तु को जादुई तरीके से प्रकट करना या काम को जादुई तरीके से करना। नेक्स्ट है नैरेटिव। नैरेटिव का मतलब वर्णन की गई कोई वस्तु। नैरेट मीन्स होता है वर्णन करना, नैरेटिव वर्णन की गई कोई वस्तु। नेक्स्ट है फ्लोरिसेज। फ्लोरिसेज मतलब भाषा से अलंकृत, जैसे सुंदर सुंदर शब्दों को प्रयोग करके भाषा को सजाया जाता है, वैसे ही उस भाषा को इंग्लिश में बोला जाता है फ्लोरिसेज। नेक्स्ट है थ्रिल। थ्रिल मीन्स होता है दास्ता। नेक्स्ट है इनर माउस। इनर माउस मीन्स बहुत बड़ा या काफी, बहुत बड़ा भी होता है इनर माउस। हावल्डिट। हावल्डिट मीन्स ले जाए जाते हैं। हावल्ड मीन्स किसी चीज को ढोना या ले जाया जाना भी होता है। प्रोलोग। प्रोलोग मीन्स भूमिका या प्रस्तावना। इलेबोरेट। इलेबोरेट का मतलब होता है पूरे विवरण के साथ। इलेबोरेट मीन्स पूरे विवरण के साथ। स्टैंपिंग, पटकते हुए। स्टैम्प का मतलब होता है पटकना, स्टैंपिंग पटकते हुए। क्रीपर्स। क्रीपर होती हैं बेलें, जो बेल होती हैं, लताएं जिनको बोलते हैं, उनको इंग्लिश में कहा जाता है क्रीपर्स। हेल्टर स्केल्टर, इधर उधर, जैसे टू एंड फ्रो होता है, टू एंड फ्रो मीन्स भी इधर उधर होता है, हेल्टर स्केल्टर मीन्स भी इधर उधर। ग्रुंटिट, जो गुर्राहट की जाती है, शेर की जैसी जो आवाज निकालते हैं उसको बोलते हैं ग्राउंडेड। नेक्स्ट है डेप्रिडेक्शंस। डेप्रिडेक्शंस मीन्स होता है विनाश। नेक्स्ट मैनेसिंगली, मैनेसिंगली मीन्स धमकी भरे हुए अंदाज में कोई बात कहना, मैनेसिंगली। नेक्स्ट है वैक्ड, वैक्ड मीन्स तेजी से प्रहार करना। टोइनेल अंगूठे का नाखून। अगला है रैप्ट, रैप्ट मीन्स पूर्ण। सुपरवाइजर, सुपरवाइजर्स मीन होता है निरीक्षक। साइट्स स्थान। Keep an, keep an eye on किसी पर नजर रखना, ये फ्रेज है एक साथ इसका मीनिंग होता है किसी पर नजर रखना। एडजस्ट स्थिति के अनुसार अपने आप को ढालना। असेस्ट मीन होता है संपत्ति। अनकम्प्लेनिंगली बिना शिकायत किए हुए। कंप्लेन का मतलब होता है शिकायत करना, कंप्लेनिंगली शिकायत करते हुए, अनकम्प्लेनिंगली शिकायत ना करते हुए। नेक्स्ट वर्ड देखिए क्या है। नेक्स्ट वर्ड है चैटेड अवे। चैटेड अवे का मतलब होता है गपशप करना, चैटेड अवे। नेक्स्ट है डेसोलेट। डेसोलेट मीन्स वीरान, सुनसान। नेक्स्ट है मिरेकुलसली। मिरेकल होता है जादुई और मिरेकुलसली होता है चमत्कारिक रूप से, जादुई रूप से। टाइडी अप साफ सफाई करना। लाइशोरली, लाइशोरली का मतलब होता है धीरे धीरे, लाइशोरली धीरे धीरे। मटरिंग, मटरिंग मीन्स बुदबुदाना, बुदबुदाते हुए। मटर मीन्स होता है बुदबुदाना और मटरिंग बुदबुदाते हुए। डिस्क्रिप्शंस वर्णन। Hold in thrall, hold in thrall का मतलब होता है रुचि बनाए रखना। नेक्स्ट है इन्फ्लुएंस्ड, इन्फ्लुएंस्ड का मतलब होता है प्रभावित। सस्पेंस मीन्स संदेह है। गेस्चर हाव भाव, गेस्चर मीन्स होते हैं हाव भाव। स्पॉटेड देखा गया, स्पॉट मीन होता है देखना, स्पॉटेड सेकंड फॉर्म है देखा गया। स्प्राउल्ड, स्प्राउल्डेड मीन्स होता है बेढंगे रूप से फैले हुए, अस्त व्यस्त तरीके से फैले हुए। नेक्स्ट है अनक्रिटिकली, बिना आलोचना किए। क्रिटिकल होता है आलोचना करना, क्रिटिकली आलोचना करते हुए और अनक्रिटिकली आलोचना ना करते हुए। नेक्स्ट है टिम्बर, टिम्बर मीन्स इमारती लकड़ी। टस्कर, टस्कर मीन हाथी, एलिफेंट मीन भी हाथी और यहाँ टस्कर मीन्स भी हाथी है। नेक्स्ट है इम्यूलेशन, इम्यूलेशन का मतलब होता है किसी के बराबर होने की चेष्टा करना।
प्रतिस्पर्धा करना भी हम बोल सकते हैं इसको। नेक्स्ट है आउटस्किर्ट्स। आउटस्किर्ट्स का मतलब होता है सीमा से बाहर या बाहरी छोर पर, किसी चीज के बाहर। नेक्स्ट इनहेबिटेंट्स। इनहेबिटेंट्स मीन्स होता है निवासी। ग्रैब्ड, ग्रैब मीन छीन लेना होता है, ग्रैब्ड छीन ली। मस्टरिंग, मस्टरिंग इकट्ठा करके। क्लैप्स्ड बेहोश होकर गिर पड़ा। क्लैप्स्ड मीन होता है बेहोश होकर गिरना, क्लैप्स्ड क्योंकि सेकंड फॉर्म है इसलिए बेहोश होकर गिर पड़ा। मम्बलिंग बुदबुदाते हुए। सर्ग कंधे उचाना, कंधे ऊपर करना सर्ग कहा जाता है। पैरालिसिस गतिहीन करना, रोक देना, पैरालिसिस। क्रेडिएबल विश्वसनीय। इनमिटेबल अद्वितीय या वास्तविक। इग्मेंट मनगढ़ंत बात, जो बात जिसका कोई, जिसमें कोई सच्चाई ना हो, केवल अपने मन से ही कही जाए, इग्मेंट होती है। नेक्स्ट है सल्क, नाराज रहना। फेलाइन, बिल्ली संबंधी कोई बात होती है तो उसको बोलते हैं फेलाइन। और स्पाइन मीन्स होता है पीठ, और फेटस मीन्स होता है भ्रूण। तो डियर्स, ये जितने भी टफ wordsmeaning मुझे लेसन 3 में दिखाई दिए हैं, मुझे लगा है कि इनका वर्ड, इन वर्ड्स का मीनिंग आपको बताना चाहिए, मैंने वो सारे आपको बता दिए हैं। इसके अलावा भी अगर कोई ऐसा मीनिंग है जो मैंने आपको नहीं बताया है, जिसका, अ, इंग्लिश मीनिंग, hindi मीनिंग आप जानना चाहते हैं, तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, आपकी कमेंट का रिप्लाई मैं ज़रूर दूंगी। और डियर्स, अगर जितने word meaning बताए हैं आपको समझ में आए हैं, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। पास में बेल आइकन आएगा, उसको ऑल पे सेट कर लेना ताकि मेरी वीडियोस कंटिन्यूसली आप तक पहुंचती रहें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, have a great time.